आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। आपने पिछली वीडियोस में त्रिभुजों की समरूपता व इससे संबंधित कसौटियों का अध्ययन किया। आज हम त्रिभुजों की समरूपता पर आधारित कुछ उदाहरण देखेंगे। ए मीटर व बी मीटर के दो खंबे एक दूसरे से पी मीटर की दूरी पर स्थित हैं। उस प्रतिच्छेद बिंदु की ऊंचाई ज्ञात कीजिए, जो प्रत्येक खंबे के उच्च बिंदु के उसके सामने वाले खंबे के निचले बिंदु से जोड़ने वाली रेखाओं के प्रतिच्छेद करने से प्राप्त होता है। माना ए बी व सी डी क्रमशः ए व बी मीटर ऊंचाई के दो खंबे इस प्रकार हैं, जिनके बीच की दूरी AC बराबर पी मीटर है। माना AD व BC बिंदु O पर प्रतिच्छेद करती हैं। बिंदु O से भुजा CA पर लंब डालते हैं, जिससे बिंदु L प्राप्त होता है। यदि CL बराबर X तथा LA बराबर Y है तो हमें OL का मान ज्ञात करना है। माना OL बराबर H मीटर है। यदि हम देखें त्रिभुज ABC व त्रिभुज LOC में संगत कोण CAB व CLO परस्पर बराबर हैं, साथ ही कोण C दोनों त्रिभुजों में उभयनिष्ठ तथा बराबर हैं। अतः ए ए समरूपता क्राइटेरिया से त्रिभुज CAB व त्रिभुज CLO समरूप होंगे। हम जानते हैं कि समरूप त्रिभुजों की संगत भुजाएँ समानुपाती होती हैं, यानी कि CA व CL तथा AB व LO परस्पर समानुपाती होंगे। सभी मान प्रतिस्थापित कर हल करने पर हमें समीकरण एक मिलती है। अब यदि हम त्रिभुजों ALO व ACD में देखें तो संगत कोण ALO व ACD परस्पर बराबर होंगे तथा दोनों त्रिभुजों के कोण A उभयनिष्ठ होने के कारण बराबर हैं। अतः ए ए क्राइटेरिया से त्रिभुज ALO व ACD समरूप हैं, जिससे हम कह सकते हैं कि भुजाएँ AL व AC तथा OL व DC परस्पर समानुपाती हैं, जिनमें सभी मान प्रतिस्थापित कर हल करने पर समीकरण दो मिलती है। समीकरण एक व दो को जोड़ आगे हल करने पर हमें h बराबर AB बटा A जमा B मिलता है, अर्थात प्रतिच्छेद बिंदु की ऊंचाई h बराबर AB बटा A जमा B मीटर है। इस वीडियो में आज हमने समरूप त्रिभुजों से संबंधित उदाहरण देखे। उम्मीद है कि अब आपको त्रिभुजों की समरूपता अच्छे से समझ आ गई होगी।